हेलो दोस्तों, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको बताने जा रहे हैं ओरिजिनल वेस्ट डिकम्पोज़र कैसे बनाते हैं, वह किस प्रकार से हमारे लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है, gardening वालों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। ये देखिए, ये हमारे पास मदर कल्चर बचा हुआ है, यानी जो हमने पहले waste decomposer, original waste decomposer तैयार किया था घोल, उसको हमने डाल दिया है और मैं यही जो है पौधों में डालता हूँ। अब देखिए, ये जो वेस्ट डिकम्पोज़र का ओरिजिनल वाला कल्चर है, मदर कल्चर है, अब ये तीन लीटर बचा हुआ है और ये करीब करीब तीस लीटर का हमारे पास, तीस से पैंतीस लीटर का हमारे पास डब्बा है, जिसमें हम मदर कल्चर तैयार, मदर कल्चर से जो है एक ओरिजिनल वाला वेस्ट डिकम्पोज़र दोबारा से तैयार करेंगे। उसकी पूरे प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे और इसके रिजल्ट जो मैं आपको दिखाऊंगा वो काफ़ी लाजवाब हैं। हर एक जो gardening करता है या खेती करता है उसके लिए वरदान है वेस्ट डिकम्पोज़र। आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी। देखिए, अब इसका रंग वाइट वाइट है। अब इसको हम क्या करेंगे, इसमें गुड़ डालेंगे और कुछ नहीं डालना आपने, क्योंकि मदर कल्चर से तैयार करने के लिए एक हम गुड़ डालेंगे, गुड़ के साथ हम इसको पानी से भर देंगे। फिर दो से तीन दिन हम इसको चलाएंगे और उसके बाद देखना इसका किस तरीके से जो है एकदम बढ़िया तरीके से जो है घोल तैयार हो जाएगा, जो हर पौधे के लिए, हर उसके लिए बहुत ज़्यादा शानदार है। इसके लिए मैं आपको बता दूं कि मैंने वेस्ट डिकम्पोज़र, ओरिजिनल वाला वेस्ट डिकम्पोज़र मंगाया था, उससे मैं तैयार कर चुका हूं। अब इस कल्चर से ही मैं तैयार करूंगा। इसमें किस तरीके से हम गुड़ डालेंगे, पानी डालेंगे, फिर दो से तीन दिन हम इसको चला देंगे, जिससे कि जो है ये बहुत बढ़िया हमारा कल्चर तैयार हो जाएगा। और यदि आप इसको अपने कुर्डी वाले खाद में, पशुओं के गोबर के खाद में डालते हैं तो वो बहुत जल्दी तैयार हो जाएगा। किसी भी चीज़ में आप डाल के उसको तैयार करोगे तो बहुत बढ़िया साबित होगा आपके लिए। पौधे के लिए तो एक अमृत के समान है, जीवित कर देता है हर एक मरे हुए पौधे को भी। आपको इसको प्रयोग करना है, प्रयोग किस प्रकार से करना है ये हम बार बार आपको बीच बीच में बताते रहेंगे। अभी हम आपको इसमें डालते हैं, तीस किलो है, वह तीस लीटर का है, तो आप जो है तीन सौ ग्राम के लगभग आप इसमें पानी डालिए, क्योंकि दो सौ लीटर के ड्रम में हमें क्या करना होता है, सिर्फ दो किलो गुड़ और मदर कल्चर, या फिर आप जो है इसमें ओरिजिनल वेस्ट डिकम्पोज़र डाल सकते हैं। अब हमारे पास बहुत कम है तो हमने जो है इसमें सिर्फ दो, दो सौ से इतना तीन सौ ग्राम हमने इसमें गुड़ डालना है। हम आपको दिखाते हैं ओरिजिनल वेस्ट डिकम्पोज़र भी।
देखिए, ये है ओरिजिनल वेस्ट डिकम्पोज़र, जो कि इस पानी के अंदर बहुत सारे जीवाणु पैदा कर देता है, जो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं हमारी फ़सल के लिए, हमारे पौधों के लिए, हमारे पौधों में जो है हरियाली भर देता है। अब मैं ये मैंने पहले बना लिया था, अब इसके कल्चर से बना रहा हूँ। आप चाहे बार बार इसको मल्टीप्लाई करते रहें करते रहें, बनाते रहें, ये कभी ख़त्म नहीं होता। इसकी कोई वैलिडिटी नहीं है। इसको आप बार बार इसी तरीके से मल्टीप्लाई करते रहें। आप, मैं आप इसमें गुड़ डालूँगा जिससे कि आपको पता लगेगा। देखिए, इस तरीके से यदि आप तोड़कर जो है गुड़ डालते हैं तो आप ये जल्दी इसमें मेल्ट हो जाएगा और बहुत जल्दी काम करना स्टार्ट कर देगा। अब हम इसकी और गुड़ डालेंगे। अभी जो है ये बहुत अच्छे से इसमें ही हम साफ़ कर देंगे अपने हाथ। अभी आप इस पानी का कलर देख लीजिए, जब तैयार हो जाएगा तो हम आपको जो है इसका पूरा रिजल्ट दिखाएंगे। बहुत ज़बरदस्त चीज़ बनती है ये, बहुत ज़बरदस्त जीवाणु बनते हैं इसके अंदर। और आप इसके मैं रिजल्ट ज़रूर दिखाऊंगा दो तीन दिन बाद, तीन दिन बाद ये तैयार हो जाता है। चलिए दोस्तों, इस डंडे से जो है हम इसको हर रोज़ शाम को, सुबह और दोपहर को ऐसे चला देते हैं, जिससे कि ये जो है इसमें अच्छे से मल्टीप्लाई हो सके। देखिए, अच्छे से घुमाना है आपने और ये तैयार हो जाएगा। अब ये देखिए, घुमा दिया अच्छे से। तीन टाइम हम इसको घुमाते हैं, घुमाते रहेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, किस प्रकार से जो है हमारा ओरिजिनल वेस्ट डिकम्पोज़र बनकर तैयार है। ये देखिए, मक्खन की तरह जिस तरीके से एक व्यक्ति के लिए या मनुष्य के लिए मक्खन होता है, देसी घी होता है, उसी प्रकार से पौधे के लिए ये ओरिजिनल वेस्ट डिकम्पोज़र में एक मक्खन का काम करता है, पौधे में जान भर देता है।
ये कौन सा भी होगा भी लाया?
देखिए किस प्रकार से हमने, आपने देखा जब हमने इसको बनाया था तो किस प्रकार से ये गुड़ में
कितना?
चौबीस अगस्त दो हज़ार।
तैयार हुआ था।
कितना?
लेकिन अब इसको देखिए, इसका रंग कैसा हो चुका है, झाग इसमें कितने आ चुके हैं।
यो है तीन सौ सतासी रुपये ट्वेल्व होगा ये।
किसी भी चीज़ को यानी खाद को आप
लास्ट डेट क्या?
चौबीस अगस्त।
बहुत जल्द तैयार कर सकते हैं। हर एक पौधे में जो है जान भर देगा, चाहे आपका पौधा कितना भी डैमेज हो चुका है, फंगस नहीं आने देगा। आप स्प्रे भी करें और अन्य तरीके से इसको प्रयोग करें, बहुत ज़्यादा शानदार है ये ओरिजिनल वेस्ट डिकम्पोज़र से तैयार घोल। आप इसको ज़रूर तैयार यूज़ करें। दोस्तों देखिए, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।